इतिहास बन रहा है और इस इतिहास के साक्षी हैं हम और आप सभी। सभी को नमस्कार, मैं हूं पूजा और मेरे साथ है मेरे सहयोगी आनंद नरसिम्हन।
आप सबको नमस्कार और आपको दिखाते हैं एक बहुत खास दृश्य। ये देखिए, वो दूर देख रहे हैं, वो भव्य ram mandir है, दिव्य। रात में कितना सुंदर दिखता है और पूर्णिमा की रात में ये मंदिर जब बन जाएगा तो कितना सुंदर दिखेगा। जब ये मंदिर अपने पूर्ण रूप में साकार होगा तब देखिए ऐसा ही दिखेगा ram mandir. अभी तो प्रभु राम का मंदिर अपने निर्माण अवस्था में है, लेकिन ये जल्द पूरा हो जाएगा। हम उसे आपको पूर्ण स्वरूप में और पूर्ण रूप में दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। यही हम टेक्नोलॉजी का प्रयोग कर रहे हैं और हम उसे जहां से देख रहे हैं वो जगह श्री Ayodhya में ही है, उससे थोड़ी दूर है। इस जगह का नाम मणि पर्वत है। जी हां, मैं और पूजा इस वक्त Ayodhya में मौजूद मणि पर्वत पर हैं। पूजा, इस जगह की भी खासियत है,
बहुत सारी मान्यताएं भी हैं और देखिए ये जो आप देख पा रहे हैं ये सब कुछ टेक्नोलॉजी की मदद से संभव हो पाया आनंद। और टीवी के इतिहास में हम आपको Ayodhya का ये जो दुर्लभ दर्शन कराने जा रहे हैं, इसे हमारी टीम ने बहुत मेहनत से तैयार किया है आपको दिखाने के लिए कि आखिर Ayodhya नगरी दिखती कैसी है।
जी हाँ, Ayodhya नगरी तो दिखाएंगे, लेकिन जहां हम खड़े हैं उसकी भी तो मान्यताएं और खासियत बता दें। इतिहास क्या कहता है इस जगह के बारे में, मणि पर्वत के बारे में कई सारी मान्यता है। यही माता सीता और प्रभु राम झूला झूला करते थे और कहते हैं कि ये पर्वत माता सीता के पिता राजा जनक की मणियों से बना है, इसलिए इसका नाम मणि पर्वत पड़ा है। लेकिन हनुमान जी से भी जुड़ी एक कथा है इसके बारे में।
बिल्कुल, मान्यता तो ये है कि हनुमान जी जब लक्ष्मण के लिए संजीवनी बूटी की पहाड़ लेकर जा रहे थे तो उसी का एक टुकड़ा यहाँ पर गिरा और यही वो पर्वत का टुकड़ा है जहां हम खड़े हैं, जिसे हम मणि पर्वत कह रहे हैं। लेकिन साथ ही दर्शकों को हम ये भी बता दें आनंद कि असली Ayodhya यात्रा तो अभी बाकी है, क्योंकि टीवी के इतिहास में आज आप पहली बार Ayodhya धाम के दर्शन करने वाले हैं और ये यात्रा आपको कराएंगे मेरे सहयोगी।
<laughs>
कैसे करेंगे ये यात्रा ये आपको वही बताएंगे।
जी हाँ, इसके लिए एक खास विमान के को हम यहाँ बुलाने वाले हैं और मैं कोई जोर से आवाज़ नहीं देने वाला, आह्वान नहीं करने वाला, बस यहाँ देखूंगा और वो देखिए दूर वो कोई पंछी पक्षी, जी हाँ, पंख तो पंछी की तरह है, लेकिन ये पंछी नहीं है, ये खास विमान है जिसको हम Laghu Pushpak Vimana कहते हैं।
ये तो किसी पंछी की तरह है,
ये धीरे धीरे उड़ान भरते हुए आराम से टचडाउन करेगा। आना भाई, धीरे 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 धीरे, देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। पौराणिक कथाओं में जो राम राम जी जिसमें Ayodhya में आए थे वो पुष्पक विमान तो बहुत विशाल काय था। ये थोड़ा Laghu Pushpak Vimana है, छोटा मॉडल हमने बनाया है, लेकिन इस सुंदर भी बहुत है और इसकी खासियत भी है।
लेकिन सुंदर बहुत है।
अभी देखिए खुल गया, देखिए। अब आप बताइए कैसे खुला, यहां तो कोई कंट्रोल नहीं है।
पौराणिक कथाओं में कहा जाता है कि पुष्पक विमान चालक के मन से जुड़ा था, तो रावण के मन से, प्रभु श्री राम के मन से जुड़ा हुआ था। यहां ये लघु पुष्पक विमान मेरे मन की ट्यूनिंग से है। अब देखिए ये क्या करेगा।
अरे इसके द्वार तो बंद हो गए और द्वार बंद हो गए हैं। लघु पुष्पक विमान में आनंद सवार हैं तो जाहिर तौर पर आपको कहीं तो लेकर वो जाएंगे और इसीलिए हम कह रहे हैं कि अयोध्या दर्शन अभी बाकी है और ये दर्शन आपको आनंद करवाएंगे। कैसी दिखती है अयोध्या नगरी ये आपको आनंद बताएंगे। लेकिन आनंद, कहाँ जा रहे हैं आप इस वक्त?
कहाँ जा रहा हूं मैं तो आपको दिखाऊंगा, पहले तो देखिए कैसे मैं जाऊंगा। यहीं से जा रहा हूं, थोड़ी देर में फिर आपसे मिलता हूं। अभी के लिए तो धीरे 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 मिलते हैं।
तो ये लघु पुष्पक विमान के द्वार बंद हो चुके हैं, आनंद इसमें सवार हैं और ये उड़ान भर दी है उन्होंने। अब आपको बता दें कि ये आपको अयोध्या दर्शन कराएंगे, अयोध्या नगरी कैसी दिखती है ये बताएंगे। साथ ही Ramlala का वो मंदिर जिसके लिए बरसों इंतजार किया गया है उसके बारे में वो आपको बताएंगे तस्वीरों के जरिए। लेकिन जरा डिटेल मैं भी आपको ग्राफिक्स के जरिए बता दूं कि आखिर इस मंदिर की खासियत क्या है। देखिए यहाँ पर तीन फ्लोर और पांच डोम यानी गुंबद बनाए गए हैं। तीन सौ साठ पिलर्स यानी कि स्तंभ इस मंदिर के अंदर हैं। कुल पिलर्स की संख्या आप देखिए और जो ऊंचाई है एक सौ इकसठ फीट इस मंदिर की ऊंचाई है। इसके साथ ही अगर हम लंबाई की बात करें तो तीन सौ साठ फीट इसकी लंबाई है। चौड़ाई की भी बात करते हैं, उसका भी डेटा हम आपको दे दें, दो सौ पैंतीस फीट इसकी चौड़ाई है। साथ ही जानकारी ये भी है इस मंदिर के बारे में कि यहाँ पर पांच पवेलियंस बनाए गए हैं, बारह गेट यानी कि द्वार इसके अंदर बनाए गए हैं जहां से प्रवेश कर सकते हैं। सत्तावन पॉइंट चार एकड़ इस मंदिर कॉम्प्लेक्स का एरिया है और तीन साल के अंदर ये कंस्ट्रक्शन यानी निर्माण किया गया है। अभी कुछ हिस्सा और बनना इसका जरूर बाकी है। तो ये जानकारी हमने आपको दी। तीन फ्लोर का ये मंदिर, पांच गुंबद इसके अंदर, जब पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा तो कुछ ऐसा ये मंदिर दिखाई देगा। लेकिन जैसा कि हमने आपसे कहा था कि हम आपको अयोध्या दर्शन कराएंगे, अयोध्या दर्शन के लिए सीधे आपको आनंद के पास लिए चलते हैं। आनंद, इस वक्त कहां पहुंचे आप?
जी हाँ, इस वक्त मैं श्री अयोध्या जी के ऊपर हूँ, उड़ रहा हूँ लघु पुष्पक में। और देखिए शाम में सरयू तट पर बनी ये राम की पौड़ी कितनी सुंदर हो जाती है, भव्यता आ जाती है इस रोशनी की चकाचौंध की वजह से, लाइट्स की चकाचौंध की वजह से। श्रद्धालुओं के लिए यहाँ स्नान करना एक अलग ही आनंद है। कहा जाता है कि प्रभु राम इसी रास्ते से चलकर पवित्र सरयू में स्नान करने आते थे। राम की पौड़ी को लेकर एक पौराणिक कथा भी बहुत प्रचलित है। कहा जाता है कि एक बार जब लक्ष्मण जी ने सभी तीर्थों में दर्शन करने का मन बनाया तो श्री राम ने अयोध्या में सरयू किनारे तट पर खड़े होकर कहा कि जो व्यक्ति सूर्योदय से पूर्व इस स्थल पर सरयू में स्नान करेगा उसे समस्त तीर्थ में दर्शन करने के समान पुण्य प्राप्त होगा। श्रद्धालु इसी आस से यहाँ शुभ मुहूर्त में स्नान करने आते हैं कि उन्हें भी लक्ष्मण के समान पुण्य की प्राप्ति हो। तो अगर अयोध्या धाम आए तो राम की पौड़ी जरूर आए। और यहाँ एक लाइट शो होता है, sound and light show, Ramayan की कथा का, बहुत भव्य है, बहुत सुंदर है, अवश्य आइएगा।
बेहतरीन टेक्नोलॉजी की मदद से हमारी अयोध्या यात्रा जारी है। आसमान से हमारा लघु पुष्पक आपको श्री अयोध्या दिखा रहा है और देखिए यात्रा में लता मंगेशकर चौक भी आ चुका है। देश की महान गायिका भारत रत्न लता मंगेशकर को समर्पित इस चौक की विशालकाय वीणा आप आसमान से भी साफ देख सकते हैं। ये वीणा 40 फीट लंबी है, इसका वजन 14 टन है। इस वीणा को पद्मश्री से सम्मानित मूर्तिकार राम सुतार जी ने दो महीने की मेहनत से बनाया है। अब इस पर मां सरस्वती की तस्वीर भी उकेरी गई है। देश की स्वर कोकिला लता मंगेशकर को यह सम्मान वाकई में अद्भुत है। देखिए ऊपर से यहाँ सेल्फी तो मैं नहीं ले सकता, लेकिन आप जब भी अयोध्या आए तो यहाँ एक सेल्फी तो बनती है। प्रभु राम मर्यादा पुरुषोत्तम थे, वो जिस मार्ग पर चले वो धर्म का मार्ग था। तो अयोध्या में उस मार्ग पर चलने का सुख आप भी उठा सकते हैं, बस दिल में विश्वास हो और आत्मा साफ हो। हम बेहतरीन टेक्नोलॉजी की मदद से आपको आसमान से खूबसूरत होती अयोध्या नगरी के दर्शन करा रहे हैं। मैं अपने लघु पुष्पक में बैठकर देखिए अब धर्मपथ की तरफ आया हूं। मेरी इस आकाशीय यात्रा का एक और पड़ाव ये धर्मपथ। दो किलोमीटर का ये रास्ता हाईवे को श्री राम जन्मभूमि से जोड़ता है। इसकी खूबसूरती आप देख सकते हैं। अयोध्या को दुनिया का बड़ा तीर्थ बनाने की तैयारी में ऐसे कई पथ बनाए जा रहे हैं। हर पथ की अपनी अलग-अलग खासियत है। बेहद खूबसूरत इस धर्म पथ पर सूर्य स्तंभ भी स्थापित किए जा रहे हैं। इसके प्रवेश द्वार पर सूर्यदेव को स्थान दिया गया है। रास्ते में खूबसूरत कलाकृतियां भी उकेरी गई हैं। देखिए कितना भव्य, कितना सुंदर दिख रहा है रात में भी श्री अयोध्या धाम। ये है धर्मपथ।